One mole of PbS is oxidized by X moles of ozone to get Y moles of O2. X plus Y is equal to what? तो यहाँ पे इसमें रिएक्शन समझना इंपॉर्टेंट है, रेडॉक्स रिएक्शन है ये, तो ये बैलेंस्ड रेडॉक्स रिएक्शन लिखना इंपॉर्टेंट है, उसके बाद तो एक्स वाई आ ही जाएगा आसानी से। तो PbS को ऑक्सीडाइज कर रहा है ओजोन। ओजोन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कैसे काम करता है? तो इससे होता है कि ओजोन का O2 में कन्वर्जन होता है और उसके साथ साथ एक नेसेंट ऑक्सीजन फॉर्म होता है और ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये इलेक्ट्रॉन लेता है कहीं से। तो PbS का भी ऑक्सीडेशन ये नेसेंट ऑक्सीजन करेगा। नेसेंट ऑक्सीजन जो वो किसका ऑक्सीडेशन करेगा? सल्फर का। तो सल्फर यहाँ पे एस टू माइनस है तो सल्फर का सल्फेट फॉर्म हो जाएगा, सल्फर प्लस सिक्स में जाएगा। तो सल्फेट फॉर्म होने के लिए चार ऑक्सीजन जो है वो इसका ऑक्सीडेशन कर देंगे, मतलब ऐसे नेसेंट ऑक्सीजन जो वो चार चाहिए होंगे और वो चारों माइनस टू बन जाएंगे, तब सल्फेट फॉर्म होगा। इसीलिए PbS के साथ हमें चार नेसेंट ऑक्सीजन के लिए चार ओजोन मॉलिक्यूल्स चाहिए। तो ऐसा जब होगा तो चार नेसेंट ऑक्सीजन जो वो सल्फर के साथ कंबाइन होकर PbSO4 फॉर्म हो जाएगा। तो ये चार नेसेंट ऑक्सीजन जो है वो सल्फर से आठ इलेक्ट्रॉन्स ले लेंगे। तो सल्फर यहाँ पे माइनस टू में था, यहाँ पे प्लस सिक्स में चला जाएगा। नेसेंट ऑक्सीजन वही पहले जीरो में था, बाद में माइनस टू हो जाएगा यहाँ पे, और चार ओजोन से चार ओ टू भी बन जाएगा, फॉर्म हो जाएगा। तो ये अभी देखेंगे तो बैलेंस्ड ही होना चाहिए इक्वेशन, इसमें सब कुछ बैलेंस्ड ही होगा क्योंकि हमने वैसे ही सोच के लिखा है। तो ये रिएक्शन यहाँ पे होगा। इस रिएक्शन में बस हम आसानी से देख सकते हैं एक्स मोल्स ओजोन, तो एक्स का वैल्यू होगा फोर, फोर मोल ओजोन है, वाई मोल ओ टू फॉर्म हुआ है तो वाई जो है वो भी फोर होगा, तो एक्स प्लस वाई का आंसर हो जाएगा एट, इसलिए इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा एट।